Hello everyone. So in today video we'll discuss about a very important topic which is a time. ठीक है, तो आज की जो video है वो समय, वक्त, time, आप जो भी कहें उसके बारे में है। ये क्यों डिस्कस करना ज़रूरी है? ये डिस्कस करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आजकल की जो जनरेशन है, जिसमें हम भी आते हैं और काफ़ी मेरे जैसे students हैं, उनके लिए ना time जो है उसको समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? हम क्या करते हैं ना, इंक्लूडिंग मी, कि हर अपना काम जो है ना कल पर छोड़ देते हैं। मैं भी ऐसा करती हूँ कि चलो ठीक है कल से स्टार्ट करूँगी, कल से स्टार्ट करूँगी, और ऐसे करते करते वो कल जल्दी आता नहीं है। और फिर जब चीज़ें बहुत क्लोज़ हो जाती है, आपका exam बहुत क्लोज़ हो जाएगा, तब क्या होगा, आप पैनिक हो जाओगे कि यार मैं कैसे मैनेज करूँ, मैं कैसे क्या कंप्लीट करूँ, and you will totally distracted. ठीक है, आपको बहुत डिस्ट्रैक्टेड फील करोगे आप, और आपको बहुत गुस्सा आएगा कि मेरा ये कंप्लीट नहीं हुआ, वो कंप्लीट नहीं हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ। इस चीज़ को अगर आप समझो तो आपको पता चलेगा कि क्योंकि आपने पास्ट में अपने time की value नहीं की थी। आपने ये कहा था कि मैं फ्यूचर में कर लूँगी या कर लूँगा, बट हमें ना ऐसा नहीं करना है। आप सब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो देखिए मैं आप सबको यही एक रिक्वेस्ट करूँगी ना कि please never waste your time, because वक्त बहुत तेज़ी से निकल रहा है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से निकल रहा है। कब 2017 से ये 2022, अब 2023 आ जाएगा आपको नहीं पता। अभी 2023 से 2026 27 कब आ जाएगा आपको नहीं पता, क्योंकि वक्त बहुत तेज़ी से फिसल रहा है। ठीक है, वो रेत की तरह होता है ना, जैसा टीवी में दिखाते हैं, मुट्ठी में रेत की तरह फिसलता हुआ, वैसा time निकल रहा है हमारे हाथ से। तो क्यों ना हम कुछ ऐसा करें जिससे हमारा हर एक एक कीमती वक्त जो है बहुत ही ज़्यादा यूटिलाइजेशन में आए। ठीक है, तो मैं जैसा कि मैंने भी ये डिसाइड किया है कि I will also utilize my time on very reasonable things, like मैं कुछ नया सीखने की कोशिश करूँगी। और मैं आप सबको भी ये एडवाइस करूँगी कि जब भी आप मतलब फ्री time भी रहता है ना आपका, तो जो time आप फालतू की चीज़ों को में करते हो ना यूटिलाइज़, उसकी जगह आप कुछ नया सीखिए। जो आपका वीक पॉइंट है ना उसको इम्प्रूव करिए। अगर आप एक इंट्रोवर्ट हैं तो आप एक एक्सट्रोवर्ट करने बनने की कोशिश करिए, अपनी पर्सनैलिटी डेवलप करिए। अगर आपकी इंग्लिश वीक है आप इंग्लिश सीखिए, मतलब जो करना है करिए, लेकिन please don't waste your time. ये मतलब एक मेरा भी time का एक्सपीरियंस है, that's why I am suggesting you. So please and be focused on your studies, because ये स्टडीज़ जो हैं आपकी बहुत काम आने वाली है। आप जिस भी exam की तैयारी कर रहे हो, ऑल the very best, अपनी पूरी एनर्जी लगा।